इसमें हम आंत्रिक अंगों के बारे में जानेंगे जैसे हमने फर्स पार्ट में पढ़ा था एक्स्टर्नल और्गन्स वो और्गन्स होते हैं जिनको हम बाहर से देख सकते हैं जैसे आईस नोस और इंटर्नल और्गन्स वो और्गन्स होते हैं जिनको हम बाहर से नहीं देख सकते हैं जो हमारी बॉड़ी के अंदर होते हैं इस वीडियो में हम सिर्फ चार इंटर्नल ओर्गन्स के बारे में जानेंगे जो हैं ब्रेन, हार्ट, लंग्स और स्टामक और यह हम सब की बॉड़ी में होते हैं पोसीशन ओफ इंटर्नल ओर्गन्स इन आवर बॉड़ी यह सब ही ओर्गन्स हमारी बॉड़ी में कहां कहां पाये जाते हैं ऐसी हम सब की बॉड़ी अंदर से होती है यह क्या है ब्रेन, दिस इस ब्रेन लंग्स, हार्ट, स्टामक ब्रेन, ब्रेन मतलब दिमाग यह हमारे सिर के अंदर होता है यह हमारे सभी ओर्गन्स को कंट्रोल करता है यह हमें सोचने, समझने और याद करने में help करता है हार्ट, हार्ट मतलब दिल आवर हार्ट is on the left side of the chest यह हमारी च्छाती के बाई तरफ पाया जाता है यह हमारी पूरी बाई में खून पहुंचाने का काम करता है आवर हार्ट पीड्स 72 ताइम्स एवरी मिनट हमारा हार्ट 72 ताइम्स दड़कता है एक मिनट में पीछे सुना ही दे रही है आवास देर आर टू लंग्स इन आवर बॉड़ी हर किसी के बॉड़ी में दो लंग्स होते हैं लेफ्ट और राइट यह हमें सास लेने में हेल्प करते हैं स्टामक स्टामक मतला पेट हमारा पेट कुछ इस तरह दिखता है जो भी हम खाना खाते हैं वो हमारे पेट में जाता है यह हमारा खाना पचाने में हेल्प करता है Now some exercise time, so in the blanks Our herd beats blank times your minute हमारा heard ek android में कीप बदाडता है Yes, 72 times You have to write 72 here Our plank helps to digest the food हमारा खाना पचाने में कौन हेल्प करता है? कौन सा ओर्गन? Yes, stomach You have to write stomach here Plank helps us to think में कौन सा ओर्गन सोचने में हेल्प करता है? Brain, yes There are plank lungs in our body हमारी बड़ में कितने लंग होते हैं? Yes, two Matching You have to match the organs with their names First one is brain Second one is lungs This is heart And last one is stomach Thank you Thank you Thank you Thank you